हेलो प्यारे बच्चों कैसे हैं आप सभी उमीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे आप सभी का स्वागत है फिर से मेरे यूच्यूब चैनल जारे डाउनलेन क्लासेज में बच्चों आज हम सभी सॉल्व करेंगे रीडिंग कंपेन इंग्लिस की वर्कशीट नंबर 49 क्लास 5 वीक 9 देट है बच्चों 19 मार्च थीम है बच्चों लेट्स लर्न तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाए रड बटन दबाए और सभी म मेंबर्स ऑफ चिंटू फैमिली वर बीजी और कुड नॉट है बच्चों देखें प्रीवेस क्लास में हमने देखा कि चिंटू की शर्ट का बटन जो है वो तूट गया था और उसकी सारे फैमिली मेंबर्स जो थे वो अपने काम में बीजी थी ठीक है कोई भी उसकी मदद नहीं कर पाया let's read the story and find out what happened next अब बच्चों देखें next हम यहाँ पर पढ़ते हैं story की आगे क्या हुआ who helped him in stretching the button on his shirt उसकी shirt पर बटन लगाने में उसकी किसने help की तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाईए red बटन दबाईए और सभी चैनल को subscribe कीजे चैनल को subscribe करना ना भूलिए चिंटु डिड़ नाट नो what to do बच्चों चिंटु को नहीं पता था कि क्या करना है चिके then suddenly he got an idea बच्चों suddenly उसे एक idea आया चिके he found a needle and a thread उसे सुई और धागा मिला the thread went into the eye of the needle और वो thread needle की eye में उसने घुसा दिया चिंटु place the button on the shirt चिंटु ने shirt के उपर बटन को रखा the needle and thread went in and out up and down back and front again and again अब बच्चों जो thread और needle है वो अंदर बहार उपर नीचे आगे पीछे बार बार जाने लगी ठीके बच्चों now the button was fixed on the shirt बच्चों अब जो button है वो shirt पे fix हो गया था his mother and sister were full of joy that चिंटु had learned to stitch a button और बच्चों उसकी जो parents उसकी mother और उसकी जो बहन थी उन्हें वो बहुत ही proud feel हो रहा था कि चिंटु को button लगाना आ गया ठीके बच्चों चिंटु was very proud of himself अब चिंटु को भी खुद पे बहुत गर्व महसूस हुआ ठीके बच्चों तो इस तरह से story हमने यहां पे पड़ी we all were we all are very proud of चिंटु और हम सभी को चिंटु पे बहुत proud है there are some words which go together as a pair example thread and needle बच्चों कई चीज़े होती है जो यहां पे क्या होता है pair के साथ होती है जैसे सूई और धागा complete the pair below by writing the missing word take hint from the picture और बच्चों हमें picture की help से यहां पे complete करना है जैसे यहां पे bread है तो बच्चों bread के साथ क्या है butter, bread and butter, salt and pepper, pen and pencil, knife and fork ठीके बच्चों तिस तरह से आप सभी को picture देख करके यह complete करना है next बच्चों write a list of activity that you can do on your own बच्चों आप अपने खुद से कौन-कौन से activities कर सकते हैं तो आपको उनके एक list बनानी है जीस जैसे eat my food मैं अपना खाना खुद खा सकता हूँ radar book अपनी बुक खुद पढ़ सकता हूँ answer the phone फोन का जवाब मैं दे सकता हूँ chicken pick up toys toys को मैं उठा सकता हूँ water the plant पेड पौदों में मैं पानी डाल सकता हूँ इस तरह से बच्चों fold my clothes कपडों को घड़ी कर सकता हूँ तो बच्चों इस तरह से आप सभी को यहाँ पे बताना है कि आप क्या-क्या काम कर सकते हो इसके अलावा भी बच्चों आप जो काम कर सकते हो उनको यहाँ पे लिखेंगे इस तरह से बच्चों आप सभी अपनी वर्क्षीट को solve करेंगे उमीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ माया होगा बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो like बटन दबा करके सभी वीडियो को like करें जादा से जादा share करे और नीचे comment box में comment करके जरूर बताएं कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा और साथ ही साथ सभी मेरे चैनल को subscribe करें चनल को सस्क्राइब करना ना भूले आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्स फर वाचिंग दी वीडियो एव नाइस दे स्टुडेंट्स